सुनमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग मेरा नाम है सुमित राठी और आप सभी मेरे साथ हैं आपके अपने चैनल जिसका नाम है एडू राठी पर आप सब का स्वागत करता हूं एक बर जल्दी से मैं चाहूंगा आप लोग वीडियो को लाइक कर दें शेयर कर दें औ और जो भी लोग यार चैनल पे नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा दोस्तों चलिए शिरुवात करते हैं हमारे आज के सेशन की ओवाज आ रही है सभी को ठीक है तो आज के सेशन के हम सिरुवात कर रहे हैं दोस्तों तो आज का जो हमारा सेशन रह यह हमारा टेलिग्राम चैनल है जिसके माध्यम से हम आपको सारी PDF जो है प्रोवाइड करेंगे तो आप इस पर जरूर से जरूर जुड़ जाएगा अगर आप में से कोई भी ऐसा वेक्ति है जो नहीं जुड़ा है तो प्लीज इसको फॉलो कीजेगा सारी क्लास शॉट्स और content update के लिए आज का जो पहला topic हम discuss करने वाले हैं हम discuss करने वाले हैं दोस्तो guideline on the appointment of the DGP DGP के appointment की guideline के उपर में आज हम पहला topic जो है वो आपके साथ में discuss करेंगे क्या guidelines हैं DGP के appointment के अंदर Supreme Court के दोबारा 2006 में case हुआ था और उस case के दोरान दोस्तो Supreme Court ने कुछ guideline दी थी सरकार को कि जब भी आप DGP का appointment करोगे तो आप इस प्रकार से करोगे लेगिन दोस्तो जो practices थी वो 2006 में जो police reform की बात हुई थी बहुत सारे state government ने अपने अपने कानून पास किये लेकिन कोई भी government जो है Supreme Court की guideline को full तरीके से पूरी तरीके से follow नहीं कर रहा है और it's a biggest concern ये बहुत बड़ा concern है it's a very big issue और उसी चीज को दोस्तो आज हम discuss करेंगे तो मुद्दा है GS paper 2 का Indian quality and governance मुद्दा आया हुआ avoid naming acting DGP कि acting DGP मत बनाओ acting DGP मतलब है temporary time के लिए DGP बना दिया आपने DGP police की बहुत significant और बहुत important post होती है उत्तर प्रदेश में अभी पीछे चार acting DGP रहे हैं तो इन सारी चीजों को लेखते हैं दोस्तो ministry of home affair ने ग्रहम अंत्राले ने सारे non compliant state को चिट्थी लिखे है भाईया तुम ये क्या कर रहे हो फटाफट जाओ और जल्दी से जो supreme court की guideline है उसको follow करो follow करके उसके साथ उसी के हिसाब की चीजे जो हैं वो आप implement करो ये बात हुई है तो context समझते हैं पहले ministry of home affair ने अभी states को जो है जिन जिन states जो states default कर रहे थे supreme court के directive में DGP appointment में supreme court ने उनको एक तगड़ी फटकार लगाई है दोस्तों ये development क्यों हुआ है मैं आपको बता दूँ दोस्तों अभी एक report जो है नहीं कर रही उसके बाद ministry of home affair ने इन सारे states को चेटी लिखी है और कहा है कि भाई साब जब आप appointment करते हो तो आप supreme court की guideline का पालन किया गरो ये state कौन कौन से है दोस्तों इन states में बता दूँ आंदरप्रदेश, तेलंगाना, यूपी, पंजाब these are the states और basically all are non-BJP ruled states जिनका इसके अंदर में दोस्तों क्या है नाम आया है इनको कहा गया है कि they are not appointing their police chief जिसको हम DGP कहते है उन्दा regular basis regular basis पर appointment नहीं कर रहे हैं despite the eligible availability of the official candidate ठीक है इनका candidate है जो DGP बन रखता है सारी qualification है बट फिर भी वो नहीं कर रहे है अब दोस्तों एक छोट इसी बात देखना ये difference between commissioner of police and DGP होता है दोस्तों basically दोनों के अंदर में difference क्या है दोनों के अंदर similarity क्या है तो ये आप एक बड़ देखोगे ये commissioner of police का है और ये हमारा किसका है दोस्तों DGP का है director general of police और commissioner of police तो जो commissioner of police होता है इसको हम police commissioner या commissioner of police दोनों भी कह सकते हो ये senior rank officer होता है and in many police force police commissioner may be experienced police officer those some are politically appointed elected and may not be shown police officer and in such a case there is a may be a professional chief of police in charge of day-to-day operation ठीक है ये अलग चीज़े एक बड़ लेना इसको मैं मुद्दे पर आता हूं context समझते हैं ministry of home affair ने states को जट्थे लिगी है विया आप supreme court की guideline को follow क्यों नहीं कर रहे हो थोड़ा समय Supreme Court की जो guideline है उसके बारे मैं बताना चाहूँआ क्या guideline है और ये किस case में आई तो प्यारे बच्चो प्रकास सिंग नाम का एक वेक्ति था और प्रकास सिंग नाम के जो ये वेक्ति है इन्होंने यार ये अपनी बात रखी थी प्रकास सिंग जो basically इन्होंने डारेक्टर जेनरल के रूप में DGP के रूप में सर्व किया था उत्तरप्रदेश में आसम में इन्होंने पब्लिक इंट्रस निटिकेशन डाल ली थी जन ही ती आचेका डाली थी 1996 में उन्होंने कहा था कि कई सारी जो पुलिस है हमारे इसी चीज़े हैं जिनमें रिफॉर्म की आवशकता है देखो दोस्तों इनकी बात को ध्यान में रखते वे सुप्रीम कोट ने जज्जमेंट दिया था 2016 जो अपने आप में बहुत लैंडमार्क जज्जमेंट था 2016 में सुप्रीम कोट ने कहा था in its ruling directed all the states and union territory to implement पुलिस रि पुलिस रिफॉर्म की आवशकता है और यह यह रिफॉर्म्स है जो आपको करने की आवशकता है these are the set of specific action the government must take to ensure police can perform without any political interference दोस्तों पुलिस के अगर मैं performance की बात करूं तो पुलिस का पूरा का पूरा परफॉर्मेंस जो है वो independent तभी हो सकता है जब उनके उपर किसी प्रका पॉलिटिकल प्रेशर ना है आपने पिक्चरों में देखा होगा एक अपराधी ग्रफतार किया जाता है वो अपराधी जो है किसी नेता का उसके सर पे हात होता है फोन जाता है उसको छोड़ना पड़ता है ऐसी चीज़े बहुत होती है न तो 2006 में सुप्रीम कोर्ट नेक लैंडमार्क जज्जमेंट दी आफ्टर प्रकास सिंग लिटिगेशन और इस लिटिगेशन के बाद में तैय हुआ कि भाईया हम कुछ सेट औफ रूल इसको फॉलो करेंगे वहील अपॉइंटिंग दा डीजीपी डीजीपी को अपॉइंट करते है टाइम वो रूल हम पहला उन्हें का एक काम करो इनका टेन्योर फिक्स कर दो भाईया और सेलेक्शन प्रोसेस फिक्स कर दो यह बहुत अच्छी बात है डीजीपी यार हाइस्ट रेंकिंग पॉलिस ऑफिसर होता है तो इसमें क्या है कि कई बार क्या होता है लास्ट मिनिट की उपर पॉइंट अच्छान है उसके लिए भी आप क्या करो आप सेलेक्शन प्रोसेस डिसाइड कर दो तभी क्या होगा दोस्तों कि यह जो पुलिस सिस्टम है पुलिस अपरेटर साही विदाव पॉलिटिकल इंटरफेरेंस काम कर पाएगा नो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस बाइ कि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस यहां पे भी ना हो इसके लावा बात हुई कि यह क्या रेक काम करो एक स्टेट पुलिस कंप्लेंट अथॉर्टि बनाओ इसका काम क्या है कि वो पुलिस जो जनता को प्रताडित करती है तो जनता भी उसके खिलाफ सिकायत कर सके तो कैसी भी बॉड़ी होनी चाहिए न तो यह ऐसा प्लाटफोर्म था जा सिटीजन जो है जो पुलिस के अत्याचारों से प्रभावित है अपनी प्रॉबलम लेके वो पुलिस के पास जाना चाहता है कि इस पुलिस ने मैं जो को ऐसे परिशान कर रखा है तो वो इस प्लाटफोर्म के पास में जा सकता है separation of investigation and law enforcement function बहुत important है देखो एक तो function होता है आपका जिसमें आप क्या करते हो दोस्तों investigate करते हो क्राइम आगया उसको investigation करना है एक होता है law enforcement कानून को जो है लागू करना दोनों अलग अलग चीज होती है दोस्तों तो पुलिस को कहा गया है जो हमारे सुप्रीम कोडस ने कहा कि ये function दोनों separate होने चाहिए दूसरी बात formation of security commission state security commission SSC ये वो वाला SSC नहीं है जो exam लेता है state security commission ये वो commission होगा जो state government को सलहा देगा पुलिस की functioning के उपर और national government को देश की सरकार को कौन करेगा इसलिए एक राज्य सरकार को सिफारिश करेगा recommend करेगा दूसरा किंद सरकार को और इनका काम होगा कि किस प्रकार से आप पुलिस की functioning को पुलिस के काम काज को आप बहतर बना सकते हो ये इसके काम रहेंगे सारे के सारे ठीक है अब दोस्तो state का कैसा response रहा आप समझिएगा कहानी 1996 में litigation गई प्रकास सिंग के दुआरा सुप्रीम कोट ने 2006 में judgment दी सुप्रीम कोट ने का कि yes there is a need of police reform पुलिस reform में क्या क्या होना चीए पहली बाद political interference नहीं होना चीए और ना हो इसलिए आप जो DGP है उनके जो highest ranking police officer है उनकी आते हुई अब state ने क्या response दिया मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों एक report के नुसार CHRI यानि Commonwealth of Human Rights Report initiative के इंसाब से ये 2020 तक का में data आपको बता रहा हूँ कोई भी state ऐसा नहीं है दोस्तों इसने सुप्रीम कोट की सारी बातों को मानना है ठीक है जो प्रकास सिंग केस में सुप्रीम कोट ने कहा था क्योंकि प्रकास सिंग केस के अंदर सुप्रीम कोट की judgment क्या है कि political interference ना हो अगर police के अंदर में political interference नहीं रहा समझ रहे हो तो फिर दबदबा कैसे बनेगा किसी नेता का समझ रहे हो अब बात को है ना तो इसलिए कोई भी state इसको implement नहीं कर रहा है 2006 के बाद 18 state ऐसे हैं दोस्तों जिनों ने अपने police act को reform किया या amend किया है बट किसी ने भी 2006 के decision को पूरी तरीके से लागू नहीं किया है कुछ-कुछ states जो है उनके अपने इस उन्होंने कहा है Supreme Court की judgment ही खराब है, ठीक है Supreme Court को इस बारे में knowledge ही नहीं है उनको कईोंने कहा कि नहीं इसमें तो कुछ flaws है Supreme Court की judgment में और इसलिए उन्होंने इसको लागू नहीं किया है कुछ का मानना ये भी है कि नहीं वहीदिखो चीफ मिनिस्टर जो होता है न वो राज्य का प्रमुख होता है राज्य का राज्या होता है उसके पास में कुछ ऐसी discretion होने चाहिए कि वो किसी भी अधिकारी को DGP बना सके बड़ा अधिकारी बना सके अगर उसके पास ये discretion रहेगी न तो वो राज्य के अंदर में law and order को जा additional power होनी चाहिए इसके अंदर कुछ discretion होना चाहिए कैसे select होगा और कैसे नहीं होगा तो कहने के मतलब यह सब वही बात है टालने वाली बात है टालने वाली बात है वही चैतर का खेल है भाई कि हम आपकी जो direction है उसको implement नहीं करेंगे अब जैसा बने बताया दोस्तों DGP का क क्या कर रहे है पर्मानेंट करेंगे तो वही दो साल का term होगा tenure होगा नियम कानून बहुत सारी चीज करनी पडेंगी यह सब क्या कर रहे है कि additional जो है या temporary DGP जो है वो बना देते है ठीक है temporary DGP appoint किया जाता है दोस्तों बहुत सारी state ऐसा कर रहे है आंदर प्रदेश ऐसा क अंदर प्रदेश तेलंगाना उत्तर प्रदेश और पंजाब यह temporary DGP जो है वो more than a year एक साल से जाधा के लिए temporary DGP बना temporary DGP क्या होता है कि ठीक अभी candidate नहीं है या कुछ और बात है किसी चीज के चलते फिलहाल हम नहीं कर सकते तो अभी आप कुछ कर लो जुगाड़ पा पर आए है तो इसलिए भाई आप Ministry of Home Affairs ने कहा कि आप default कर रहे हो Supreme Court की guidelines से इसलिए उनको कहा कि आप Supreme Court की direction के साथ में डर रहे है जो guideline Supreme Court ने और UPSC ने दी है regarding the appointment of DGP उसको follow कीजिए और कम से कम जो DGP आप appointment करते है उसको 2 साल का tenure तो 2 ही दो 2 साल वो रहे ठीक है Directive emphasized temporary or acting DGP should only be appointed in exceptional circumstances होना भी यही चाहिए भाई आप acting DGP क्या है आप उसको exceptional circumstances में लेके आ सकते हो कि भी मान के चलो ऐसी situation आगी कि वही सब तो क्या ही करें यार ठीक है मामला मतलब ऐसा हो गया कि अब कुछ किया नहीं जा सकता तो then on that case के अंदर में ऐसा किया जा सकता है भाई किस ने कहा दिया आज मेरी wedding anniversary है यह भाई तुम भी अपने कुछ भी बढ़ा लेते हैं यह नही है मुझे लगता नहीं phone वगेरा में कोई problem है ठीक है अराम से अगर आप देखोगे तो मतलब easily मुझे तो दिख रहा है यार ठीक है everything is clear चले ठीक है यह पहला topic था हमारा मुद्धा दूसरे मुद्धे पर आते हैं दोस्तों यह मुद्धा बड़ा important है आज का नहीं दोस्तों बहुत पुराना मुद्धा है UNSC के अंदर में reform की बात है UNSC मतलब United Nations Security Council देखो दोस्तों एक international body है जिसका नाम है UN UN stand for United Nation पता होगा न UN stand for United Nation अब यह जो United Nation हैं दोस्तों इसकी 5 permanent body है 5 permanent body में से एक body है United Nations Security Council यह सबसे important body है जिसके पास में कुछ permanent member है और कुछ non-permanent permanent member जो होते ह दोस्तों उनके पास में veto power है ठीक है permanent है और दूसरे है non-permanent permanent जो है they enjoy veto power इसका काम क्या UNSC का to maintain safety security and peace in the दुनिया में बट यह बहुत important decision making body होती है UN की अब दोस्तों इसमें जो 5 देश है जिनके पास में veto power है वो बहुत पहले decide हुआ था और उसके बाद में पूरी दुनिया क geopolitics जो है वो बहुत बदल गई है समझ में आरी बात उसके बाद में जरूरत है कि इसके अंदर में बदलाव किये जाए और कुछ ऐसे देश जो बढ़े है जैसे भारत यार इतनी बड़ी से population है भारत की Africa continent उसका कोई representation है UNSC के अंदर यहाँ पर किया गया कि नहीं इनको भी representation आपका मिलना चाहिए तो उसी की उपर लंबे समय से बात चीज चल रही है लेकिन वो मुद्दा जो है वो कभी आगे बढ़ी नहीं पाता और उसी से संबंदी थी अपनी न्यूस है जिसको हम डिसकस करेंगे मुद्दा है कि कब तक 5 देश जो है वो 188 देश के उपर में राज करते रहेंगे इंडिया की क्या डिमांड है UNSC reform के उपर इस पर बात करते हैं तो दोस्तो GS paper दो important international institution agencies for us and their structure and mandates so let's have a discussion over it मुद्दा क्या है दोस्तों मुद्दा ये है इंडिया की जो permanent representative है और UN के अंदर ambassador है रुचीरा कमबोज उन्होंने क्या का है उन्होंने intergovernmental negotiation on security council reform में का है कि या भारत की permanent seat होनी चाहिए अब ये intergovernmental negotiation क्या है दोस्तों ये बातचीत है सरकार के बीच में intergovernmental सरकार के बीच में जो UN के member उनके बीच में बातचीत है कि किस प्रकार से UN के अंदर reform किये जाए बट जैसे मैंने आपको बताया दोस्तों ये process जो है इतनी लंबी और इतनी delayed हो रही है बहुत मतलब इसमें delay चल रहा है चल रहा है चल रहा है delay होती जा रही है UNSC reform involves revising and modernizing the United Nations Security Council structure membership and operation बहुत important बात है दोस्तों UNSC reform की बात यही है बया कि आप इसको modernize करो आज के time ते United Nations Security Council को क्योंकि मैंने आपको बताया इसमें 5 देश है जिनके पास veto power है और वो 5 देश बाकी 188 देशों के उपर में rule कर रहे है अगर वो चाहेंगे तो कुछ होगा और नहीं चाहेंगे तो कुछ नहीं होगा दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा United Nations पूरी दुनिया का एक बहुत important एक organ है दोस्तों UNSC उसका एक आत्मा मालो आप जिसका काम कहा है दोस्तों global peace or security को maintain करना जो वर्तमान का composition है ठीक है जो decision making है वर्तमान की दोस्तों किसकी UNSC की United Nations Security Council की वो बहुती मतलब unbalance, imbalance है उसके अंदर में वो वर्तमान के अंदर में जो होना चीए ना वर्तमान में जो condition है उसको fully reflect नहीं कर रही है जो आज का हमारा वर्तमान का geopolitical landscape है वो उसको पूरी तरीके से fulfill नहीं कर रही है उसको पूरी तरीके से संबोधीत नहीं कर रही है और इसलिए बार बार ये demand होती है कि भईया आप इस system को क्या करो आप इस system के अंदर में reform करो आप इसमें सुधार करो आप इसमें बदलाओ करो अब जब UNSC की reform की बात होती United Nations Security Council की तो यहाँ पर 5 एरिया की बात होती है कि these were the 5 different major area जिसमें आपको reform करने की आवशक्ता है these are the 5 main categories और यह category कौन है दोस्तों सबसे पहली बात होती वीटो पावर पर मैंने बता 5 देशों को वीटो पावर दे रखी है इन्होंने 5 permanent देश है ना उनको वीटो पावर दे रखी है तो एक तो इस पर बात होनी चाहिए दूसरा regional representation भारत जो जिसकी दुनिया में मेरी खाल में होई आया almost होई चुका है सबसे ज़्यादा population है पुरी दुनिया में भारत और एक ऐसे देश को आपने क्या किया है दोस्तों आपने UNSC की permanent seat देही नहीं है एफरीका एक पुरा continent है दोस्तों और उसको UNSC के अंदर में कोई seat नहीं है आप पाँच देश पूरी 188 देश के उपर में आप क्या कर रहे हो शाशन करा रहे हो दोस्तों इसका working method, size और working method UNSC का ये obvious ही बात है democratic नहीं है पाँच देशों को ज़्यादा power है इसको expand करने की आवशकता है and relationship between the security council and general assembly United Nation General Assembly or United Nation Security Council इनमें जो संबंध है उस संबंध में भी सुधार करने की आवशकता है United Nation General Assembly तो मैंने बताया UN का ये एक भाग है दोस्तो, permanent organ है United Nation Security तो उनके अंदर में जो dependency है, जो relation है उसमें सुधार की बात यहाँ पे की गई है Now, what are the associated challenges in this? कई सारे मुद्दे हैं, सर पहला मुद्दा तो क्या है, दोस्तो, ये जो member state है जिनके पास veto है उनमें कभी consensus नहीं बनता भारत ने कई बार resolution रखा है कि पाकिस्तान के किसी भी particular व्यक्ति को या संस्था को आप terror organization घोशित कर दो उदर से China आके veto लगा देता है उसके उपर में होता है ना, ऐसा नहीं होता, बताओ तो कई बार ऐसा होता है, कभी कोई veto लगा देता है, कभी कोई veto लगा देता है मतलब क्या है, कि अगर आप देखोगे तो ये North Pole versus South Pole वाले देश है एक देश इसमें US है, जिसके पास veto power है, दूसरा देश रशिया है totally opposite, तीसरा देश वो है veto power जिसके पास China सबके vested interest है, तो ऐसे में कभी भी इन देशों के बीच में आपसी सहमती बनती ही नहीं है भया, तो इसलिए जरूरत है कि इन देशों पर क्यों depend रहे, उस time पर ठीक है, they might be the superpower and कुछ भी reason हो सकता है, बट आज की geography, आज की geopolitics जो है से क्या है, दोस्तो different है different countries have diverse interest, आज देखोगे यह जो पास देश है सबके अपने अपने interest है, अपनी priority है, अपने अपने vision है और उसी के हिसाब से क्या करने की बात यहाँ पर हुई है complexity of reform proposal, आप देखो दोस्तों क्या है कि यह जो reform की process ही अपने आप में बहुत complex है, ठीक है, बहुत complex है आप permanent, non-permanent member को बढ़ाओ, यह अपने आप में veto power किसको देनी है, किसको नहीं देनी है, it's very मतलब exhausting मुद्द, मतलब बहुत complex मुद्द है दोस्तो Various proposal for reforming the UNSC including those related to the expansion of permanent and non-permanent member the question of veto power and regional relationship ये के ये बड़ा मुद्द है दोस्तो UNSC में सुधार के लिए विबिन प्रस्ताव जिनमें स्थाई और गैर स्थाई सदस्यों का विस्तार वीटो शक्ती का प्रश्न और छेत्रिय प्रतिनिदित्तों से संबंदित प्रस्ताव शामिल है Finding a consensus of these complex issues required diplomatic negotiation अगर आप इन मुद्दों को solve करना चाहते हो तो आपके बीच में राजनीतिक, वो कूटनीतिक सूजबू जोनी चाहिए और जो इन देश्तों के वीच में कहा रहा है कि शाद कम है अचा चलो बात शुरू भी होती है, तो बात जो होती है वो बहुत slow pace से होती है there is a very slow pace of negotiation ठेक है, सुधार की बात चलो शुरूत हो गई लेकिन वो बात इतनी दीरे होती है कि बस मत पूछ हो बात यहर the process of UNSC reform has been characterized by slow progress and incremental change ठेक है, negotiation within forum like intergovernmental negotiation जिसकी अभी मैं बात कर रहा हूँ, जिसमें अभी बात उठी है it often been protected, protected मतलब delay कर दी जाती है, लंबी कर दी जाती है अगर effort चलाए भी जाए ना भाई, तो यह जो reform की process है उसको जान पूछ के खींच के इतना लंबा कर दिया जाता है कि फिर उसका outcome ही नहीं दिखते है लगे रहा हो तुम उसमें, बहुत slow pace है दोस्तों इन negotiation का ठेक है, अब बात करते हैं दोस्तों जिसमें मुद्दा शुरू हुआ था इंटर-governmental negotiation के उपर इंटर-governmental negotiation क्या है दोस्तों देखो, इंटर-governmental मतलब है सरकार के बीच का negotiation आप समझते हो, बाचीत वारता it is nothing but just a series of discussion and negotiation among the United Nations member state focused on reforming the structure and operation of UNSC पर UNSC के सुधार के हम बात करते हैं न तो UNSC का जो संरचना है, उसका संचालन है उसमें कैसे सुधार हो उस सुधार के उपर में किंद्र बिंदू में ये प्लाटफॉम है सुधार की बात कहीं तो करोगे तो वो INN में होती है IGN में होती है, इंटर-governmental negotiation होती है उसके सरकार के बीच में आप सीवारता it is launch to address the perceived necessity मैंने बताया, जो हम आज जरूरत महसूस कर रहे है कि हमें भया Security Council की membership को expand करना चाहिए ताकि वर्दमान की geopolitical dynamics को हम उसमें include कर सके उसके लिए ये इसको launch किया गया था, इसको start किया गया था कि जो आज की बदलती geopolitical dynamics है उसके इसाब से आप UNSC को बदलो, ठेक है, उसको change करो और जब आप बदलोगे, change करोगे, ना तुसी से फिर इसकी creditability और इसकी efficiency जो है, वो परमानित होगी recognized by United Nation General Assembly in 2008, the IGN serve as a platform for member state to engage in talks and negotiation regarding UNSC reform तो basically एक गाजर है, जो सारे member state के आप में पकड़ा दी जो state ये कह रहा था, जो राज्ये कह रहा, जो देश ये कह रहा था कि United Nation में reform करो, UNSC में reform करो, उसके हाथ में ये IGN नाम की गाजर पकड़ा दी, इसमें तुम करते रहो बाचीत और अभी हमने बता है, इसमें बाचीत बहुत लंबी चलती है जबरदस्ती बाचीत को डिले कर दिया जाता है, और ultimately इस संस्था का बाप कौन है, बाप है वह पाँच परमानेट जिनके पास वीटो पावर है कल को तुमने कुछ बात चलो, कर भी दी तो वो वीटो लगा के रोग देंगे बाचीत को ठीक है, इसलिए दोस्तों ये बड़ी प्रॉबलम है, इसमें डिप्लोमेटिक वो होता रहेगा जब तक कोई रैडिकल चीज ना हो जाए तब तक आप नहीं कर सकते हैं जो पाँच वीटो पावर वाले देश हैं, वो कुछ होने देंगे ही नी भाई जिसके पास पावर है, जिसके पास शक्ती है, कभी नहीं चाहेगा कि मेरी शक्ती चली जाए ठीक है, कभी नहीं चाहेगा अब बात करते हैं दोस्तों United Nation Security Council की तो मैंने आपको बताया है, दोस्तों देखो World War 2 के बाद में एक दुनिया में एक ऐसे संस्थान स्तापित करने थे, जिससे यार World War 1, World War 2 जैसी घटना है, दुबारा ना हो और उसी के लिए दोस्तों United Nation की स्तापना हुई, World Bank की स्तापना की गई ठीक है, तो United Nation की स्तापना 1945 के अंदर में हुई थी दोस्तों ठीक है, इसकी, और इसके 6 principal organ बनाए गए थे, United Nation के और उन 6 में से एक क्या था, UNSC, इसका काम था कि दुनिया भर के अंदर में आप peace और security maintain करना, ठीक है, अब UN के मैंने बताए कि इतने 6 principal organ तो 6 में से एक तो हो गया, UNSC, बाकी कौन से हैं सर, बाकी 5 organ है, पहला है General Assembly, एनि की United Nation General Assembly, तीसरा है इसके बाद देखो, Trustship Council, फिर आता Economic and Social Council, फिर आता International Court of Justice और फिर last में आता है Secretariat भाई साब, ये 6 main organ है, याद रखना, ठीक है, इन सब का काम, sorry, इसका मुख्य काम जो है, वो है Headquartered in New York, ठीक, समझ में आया दोस्तो, बदाईए, horse trading क्या है गुरू जी, ताइगर देखो ऐसा होता है कि मानलो, election हुआ कहीं पे भी, है ना, और election के दोरान क्या होता है, एक party को या किसी गठवंदन को कुछ seat कम मिलती है, कुछ, उसको कम, मानलो, 90 seat चाहिए, उसको सरकार बनाने के लिए, और उसके पास है 80 seat, तो उसके बाद, जो MLA की खरीद और बेच होती है, उसको horse trading कहते हैं, यह आपने देखा होगा, रात तो रात, इधर के MLA उठके उधर चले जाते हैं, that is also horse trading, तो horse trading कब होती है, दोस्तों, जब किसी party को clear majority ना मिले, संपून भहुमत ना मिले, और उसके बाद में, जो behind the scene काम हो चलता है, MLA की ख ठीक है, उसी को जो सरकार, अपनी सरकार बनाने के लिए, जो भी दाओं पेच लगाती है, जिन MLA को खरीदती है, जो करती है, that is known as the horse trading, अब दोस्तों, वेस्ट में बुरी और बहुत दुखदाया घटना सामने आईए दोस्तों, संदेश खाली के अंदर में, और इस घटन किया राष्टपती को कि आप, अपनी रिपोर्ट में कि आप वेस्ट बंगॉल पे प्रेजिडेंट रूल लगा दो, राष्टपती शाषन लगा दो, ठेक है, अब यह किस के तहत में हुआ है, constitution के किस article में हुआ है, और क्या यह प्रावधान है, यह national commission for scheduled caste क्या है, चलिए, थोड़ा सा इसके बारे में हम पढ़ते हैं, सबसे पहले दोस्तों यह मुद्धा हम क्यों discuss कर रहे हैं, we are discussing it because it's part of GS paper 2, यह GS paper 2 का मुद्धा है, Indian constitution, issue related to the SC and ST and constitutional bodies, समझ में आई बात, इस से संबंधीत है, इसलिए हम इसको पढ़ रहे है, national commission for scheduled caste ने recommend की है रास्टपती को, कि आप president rule लगा दो, West Bengal के अंदर, पश्रिम बंगाल के अंदर में, क्यों, क्योंकि उनका मानना है कि जो महिलाएं, schedule caste से belong करती थी, TMC, जो वहां की party है, Trimul Congress, उन्होंने उन महिलाओं के साथ में बहुत बुरी तरीके से harassment की है, कहां पर दोस्तों, यह मुद्धा है आपका, य we will discuss it later, but बहुती, मतलब, बुरी घटना होई है, बहुती बेकार घटना यहां पर सामने आई है, अब घटना क्या सच है, गलत है, वो हमें नहीं पता, बट जो वहां की सरकार है, TMC के supporter, जो उन्हों पर आरोप है, कि उन्होंने schedule caste महिलाओं का बहुत बुरी तरीके से harassment किया है दोस्तों, ठीक है, अब यह जो recommendation आई है, वो किसकी तरफ से आई है दोस्तों, National Commission for the scheduled caste, यह हमारे सविधान के अंदर में एक body होती है, जिसको article 338 के तहत में बनाया जाता है, और इसका काम क्या होता है, देश के अंदर में scheduled caste जो population है, उससे संबंदित मुद्दों के उपर में नजर बनाये रखना, देखना क्या देश के अंदर में scheduled caste जो लोग हैं, उनके साथ किसी प्रकार का बेदबाव तो नहीं हो रहा है, क्या जरूरत है, किस प्रकार की जरूरत है, ताकि समाज का तकबा सामने आए, इनके लिए recommendation करना, इनके लिए सलह देना, इसका काम होत है, so it recommend that president rule should be imposed, इन्होंने recommend किया है कि राष्टपती साशन लग जाना चाहिए, कहां पर, West Bengal में, जो वरतमान की situation है, वो बहुत बुरी situation है, और article 338 के तैत, आप यहां पे क्या करो, आपको schedule caste के right को safeguard करना है, और इसी के तैत, उन्होंने कहा है कि हम आपको suggest करते हैं कि यहां पर प्रेजडेंट रूल लगा दो, अब यह article 338 क्या होता है, देखो दोस्तो, article 338 जो है, सविधान में क्या कहता है, सविधान कहता है, it should be the duty of the commission to present the parliament, प्रेजडेंट, यहने annual report, ठीक है, at other times as the commission may be deemed fit, reports upon the working of the constitutional safeguard of the scheduled caste, देखो दोस्तो, बहारत के सविधान के अंदर में scheduled caste क प्रोटेक्ट करने के लिए हमने कई सारे प्रावधान बनाए है, अब वो प्रावधान ठीक से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए, अगर वो सही कर रहे हैं तो ठीक है, नहीं कर रहे हैं, तो क्यों नहीं कर रहे हैं, इन सब मुद वाइलेंस हुआ, रिपोर्ट सामने आई कि एसी के साथ में वाइलेंस हुआ है, या किसी प्रिकार के इनके अधिकारों कहनन हुआ है, तो बोल दिया जाएगा कि नेशनल कमिशन पर शेडियूल कास्ट जो है, आप इनकी जाज करो, वो फिर रिपोर्ट देखते हैं, तो एन् Constitution, 89th Amendment Act 2003, 2003 में इसको बनाया गया था, it came into effects by inserting a new article, जिसको हम बोलते है, article 338A in the Constitution, ठीक है, अचाएगे, ट्राइब्स के उपर में, ये नैशनल कमिशन फोर शेडियूल ट्राइब पे है, ज्यादा फरक नहीं है, शेडियूल ट्राइब और एक शेडियूल कास्ट का है, शेडियूल ट्राइब का जो है, वो आर्टिकल 338A, पहले दोनों का सेम होता था, ठीक है, पहले दोनों का सेम होता था, बाद में इनको सेपरेट किया गया, कौन से का सब इत्संसो दन से, 89th Amendment Act 2003 के माध्यम से, अब तुर्णा इसका composition देख लेते है, National Commission for, शेडियूल ट्रा शेडियूल ट्राइब हो, अब जैसे यहाँ पे ट्राइब लिख दिया, तो कास्ट वाले में भी सेम ही होगा, एक चेर्मन होगा, उसके अंदर शेडियूल ट्राइब होगा, एक वाइस चेर्परसन होगा, और तीन जो हैं उसमें फुल टाइम मेंबर होगे, अब जो यह इसके पास बहुत सारी पावर है, तो कमिशन जो है, इसके पास बहुत सारी पावर है, this is vested with all the power of civil court, जब यह काम करता है, तो इसके पास civil court की सारी पावर होती है, दोस्तो, किसी भी matter को जब इन्वेस्टिगेट करता है, तो it has the power of the civil court, समझ में आई बात, वही मान के चलो, कोई भी ऐसा, वो आगया, case आगया, जिसमें देखना है, कि scheduled tribe या scheduled caste के साथ में, कोई अ अन्याय हुआ है, क्या इनके अधिकारों का हनन हुआ है, तो जब भी यह commission, national commission for scheduled tribe और scheduled caste, दोनों की बात कर रहा हूँ मैं, तो जब यह उसकी investigate करते हैं, उस मुद्दे को कि क्या सही में ऐसा हुआ है, जब उस पर report बनाते हैं, so they have power of the civil court, इनके पास civil court की power उस समय पे होती है Now what are the different function of the commission, देखो यह function है, इस commission के इनको क्या काम करना है, तो पहला मैंने आपको बताई दिया, बैद देश के अंदर में सविधान ने कुछ अधिकार दिये है, scheduled caste और scheduled tribe को दोनों को दिये है, तो पहला इनका काम यही है कि यह evaluate करना, कि सविधान में जो अधिकार दिये है वो सही से लागू हो रहे है कि नहीं हो रहे है, क्या उन अधिकारों की तहत में, पुलिस या सरकार या प्रसाशन उनके इसाब से उनको प्रोटेट कर पा रहा है, नहीं कर पा रहा है, या उनके साथ किसी प्रकार का न्याय हो रहा है, पहली बात, दूसरा, it will inquire into specific complaint, जब कोई specific complaint जाती ही, जैसे अभी संदेश खाले में हुआ, यह special complaint की गई है, जब जब इसको संज्यान में लिया गया है, National Commission for Scheduled Cast की दुवार और उसने फिर अपनी रिपोर्ट सामने रखी है, The Commission also participate in advisory, advice on the planning process for the socio-economic development of the STs, and also evaluate the progress of the various developmental activities, the President will be presented with an annual reports, राष्टपती को एक annual report दी जाती है, ठीक है, हर साल, annual तो जाएगी जाएगी, और कभी इनको बोल दिया जाए कि ठीक है, आप कर लो तो वो देते भी है, इनके और भी function है दोस्तो, Welfare, Protection and Development of Advancement of the ST, और SC as well, ठीक है, बस जहाँ ST लिखा है, वहाँ ST कर देना, SC कर देना, दोनों के almost काम और वो सब सेम ही है, ठीक है, समझ में आया दोस्तों मुद्दा है, अब यह थोड़ा सा क्या है, इसके बारे हम बात करेंगे, संदेश खाली में क्या event हुआ है, क्या incident हुआ है, that we will discuss, उसको हम discuss करेंगे, that's a, मतलब बहुती बुरी बात है, कि इस प्रकार की गटना है, इसके अंदर में आज हो रही है, but we will look into that, ओके, चलिए दोस्तों, next बात करते है, anti-satellite weapon, अभी दोस्तों, पुरी दुनिया के अंदर में बहुत concern आ गया है, कि रश्या जो है, बहुत तेजी के साथ में anti-satellite weapon जो है, वो टेस्ट कर रहा है, लोग कहरेंगी यार, यह शायद अपना न, anti-satellite weapon जो है, बना रहा है, anti-satellite weapon क्या है, दोस्तों, भारत के पास भी anti-satellite weapon है, मतलब अंतरिक्ष के अंदर में कोई satellite घूम रही है, low earth orbit, geosynchronous orbit, कहीं भी घूम रही है, अंतरिक्ष में है, उस मतलब सुनने में आया है, ऐसा लोगों को संकोच है, ऐसा उनको लग रहा है, इसका इस्तमाल किसके लिए किया जा सकता है, दोस्तों, पहला तो आप समझ लो, anti-satellite है, मतलब satellite को down करने के लिए, satellite को down क्यों किया जाता है, दोस्तों, कई देश ऐसे होते हैं, उनका military operation जो होत हुच गया है, ठीक है, space warfare के अंदर में, तो वो सारी चीज़े हैं, तो उसी को हम यहाँ पर थोड़ा सा discuss करेंगे, anti-satellite system जो है, weapon जो है, वो दो परकार के होते हैं, पहला kinetic energy वाला, दूसरा non-kinetic energy, kinetic energy में क्या होता है, धरती से आप missile shoot करते हो, वो एकदम सटीक उस पर जाक होगे, और satellite को hack कर दोगे, उसको defunction कर दोगे, या आप laser beam इतनी high intensity की laser beam मारोगे, वो खतम हो जाएगी है, तो कई सारी तरीके होते हैं, उन्हें को हम पढ़ेंगे दोस्तों, रशिया जो है, वो actively क्या कर रहा है, space technology के अंदर में अपनी advancement बढ़ा रहा है, particularly in the development of nuclear anti-satellite weapon, ठी कि space के अंदर में अपनी जो warfare capabilities है, उसको वो क्या कर सके, enhance कर सके, उसको वो बढ़ा सके, अब ये anti-satellite weapon जो है, वो क्या है, they are designed to deliberate and destroy satellite that are already in the orbit and operational, देखो कोई भी ऐसी satellite जो अल्रेडी काम कर रही है और अंतरिक्ष में है, उसको nust करने के लिए दोस्तों हम इन्हें anti-satellite weapon का इसमाल करते हैं, अगर मैं type of anti-satellite weapons की बात करो, कितने type के होते हैं, तो we have two type of anti-satellite weapons, first जो होता है, इनको हम कहते है, kinetic energy method वाले और दूसरा होता है, non-kinetic energy method वाले, kinetic energy में क्या होता है, मैंने बताया था, हम नीचे से physically जाके satellite से impact कराते हैं, और वो उसको तोड़ देता है, इ उसरा होता है, non-kinetic, non-kinetic मतलब इसमें हम गती का इस्तमाल नहीं करते हैं, हम physical attack नहीं करते हैं उसके उपर, इसमें आप क्या करोगे, उसपे cyber attack करोगे, उसको jam करोगे, laser का attack करोगे उसके उपर, ताकि satellite जो हो आपकी disable हो जाए, ब्लाइन हो जाए, है ना, आप physically उसको destroy नही attack करोगे, यह जो attack है, इनको आप हवा में launch कर सकते हो, हवा में जाके lower orbit से, ground से भी कर सकते हो, कोई problem नहीं है, इनमें सबसे effective method जो होता है, non-kinetic का, non-kinetic method में सबसे एक method होता है, जिसके अंदर में होता है, pellets cloud attack, ठीक है, pellets cloud attack जो है, यह lower orbit के उपर किया जाता है, lower satellite पे, अब मालो इस प्रकार की anti-satellite weapons बनाये जाते हैं, और एक देश, दूसरी देश के satellite को अगर target करेगा, तो इससे क्या होगा, अंतरिक्ष के अंदर में जो हमारा satellite ecosystem है, वो disturb हो जाएगा, कोई मालो missile छोड़के तोड़ दे, फोड़ दे, तो अंतरिक्ष में ऐसा debris ही खटा हो जाए directed energy weapon laser-waste, target missile for satellite destruction to disrupt energy military operation, several countries have these capabilities, but only four, जैसे इंडिया, जो है, उन्होंने अपनी capabilities को demonstrate किया है, कहते कही सारे हैं, बट चार ही देश ऐसे हैं, जिन्होंने दिखा दिया करके, भारत उनमें से एक है, and this is a proud thing for us, हैदा, मुद्दा यही मैंने बताया, इससे क्या होगा, दोस्तों space के अंदर बहुत ज़्यदा debris हो जाएगा, और फिर आज तो ही है, आज की satellite का काम करने में दिक्कत देगा ही देगा, वो भविश्य के अंदर में भी आप देख लो, कोई भी commercial, या कोई भी आपका civil satellite अगर आप launch करोगे न, तो उन सब को वो क्या करेगा, दोस्तों, problem करेग तो ये सबसे बड़ी problem है इस case के अंदर में, ठेक है, समझ आया है दोस्तों क्या मुद्दा था हमारा पूरा, are you able to understand this thing or not, समझ आ रहा है दोस्तों, एक बार अगर समझ आ रहा है तो please comment box में ऊके एक report लिख दो, and please guys वीडियो को like और share कर दिया अगरो यार, we need your support, ठेक है, आ अगर आप लोग ऐसे individual initiatives को support नहीं करोगे न, तो market में monopoly हो जाएगी, कुछ-कुछ agency, कुछ-कुछ संस्था हैं, वो market पे कबजा कर लेंगी, मन चाहे rate वसूल करेंगी, और quality तो फिर मतलब भूल जाओ, कई लोग सस्ते में भी देंगे, बोल देंगे, 5000 में देंगे, 10000 में द कितने subject है, geography, history, quality, science and tech, environment, current affairs, कितने subject होगे, economics, art से 9, art से 9, 10 subject मालो आप, एक subject को आप 1000 रुपे भी पढ़ाओ, तो 10,000 रुपे, और एक subject के अंदर में, geography जैसे subject के अंदर में, कितने गंटे लगते हैं, बताओ मुझे, geography जैसे subject को अगर आप अच्छे से करना चाहते हो, तो at 100 hours का मतलब, एक गंटे का 10 रुपिया, ठीक है, आपको लगता है, एक गंटे का 10 रुपिया, जो है, कोई भी पढ़ाएगा, तो वो क्या कर रहे हैं, एक बर class को record करके, फिर उसी content को दिये जा रहे है, जैप पे जा रहे है, आप लोग भी खुश हो, आपको लग रहा हो, भ बवा चुके होते हो, UPSC की तैयारी में पैसा इतना important नहीं है, जितना समय है, अगर आप 3 साल अपने समय के गवा दिये, आपने 2-3 attempt खराब कर दिये, then you have nothing, अब आपके पास कुछ नहीं है, अब आप बैढ जाओ और फिर, आप फिर कितनी भी अच्छी तैयारी करो, पहले सस्ते के चकरें पढ़ते हैं, फिर वो चले जाएंगे, बिल्कुल high-end एकदम institution में, 2,00,000 एकदम धड़ाम से देंगे, पर आप समय बेस्ट कर चुके हो, अब बात नहीं बनेगी, तो इसलिए, जब आप join करते हो, initially, तो देखो यार, कहां पे आपका criteria fit हो रहा है, सिर्फ अकेला पैसा जो हो important नहीं होता, ठीक है, कौन लोग है, जिनको आपको लगता है कि हाँ, इन में legitimate है, तो connect with those people, ठीक है, चली, आगे बढ़ते हैं, मैं इसलिए कहता है, individual लोगों को support किया, अगर हो, चाए कोई भी हो, cash reserve ratio की बात करते हैं, मुद्दा अभी क्या है, मैं आप आपको बताता हूँ, अभी हाल-फिलाल के अंदर, State Bank of India ने कहा है, कि जो हम green bond में जो पैसा लेते हैं, green deposit में जो हम पैसा लेते हैं, देखो green deposit क्या होता है, आप समझ ये, ठीक है, deposit का मतलब आप बैंक में जाके पैसा जमा कराते हैं, और जो green deposit होता है, उसका मतलब है कि वह जो पैसा लोन पर दिया जाएगा, वो उन लोगों को दिया जाएगा, जो environment में किसी प्रकार का carbon emit नहीं करते हैं, उस deposit को हम बोलते हैं, green deposit, green deposit मतलब है deposit, जिसका इस्तमाल green project को finance करने के लिए किया जाता है, ठीक है, अब bank, जो है, bank का instrument है, bank इसके माध्यम से दोस्तों fund raise करत है, अब इसी के तहत में, SBI, State Bank of India, वो demand कर रहा है, RBI से कह रहा है, कि भहिया, हमें न, आप एक provision बना दो, कि जो हम green deposit के तहत में, जो पैसा अपने हाँ deposit कराते हैं, तो आप उस पे CRR थोड़ा कम करो, ठीक है, उस पे CRR कम रखो, तो यही मैं आपको बता रहा हूं कि CRR क्य है, क्या होता है, green financing के लिए, जो bank पैसा raise करते हैं, that is known as green deposit, now the second thing is here, is the CRR, what is this CRR, दोस्तो CRR जो है, it stand for cash reserve ratio, क्या बोलते हैं इसको, cash reserve ratio, यह क्या होता है पता है आपको, देखो, एक bank जब काम करना शुरू करता है, माल लो, bank के पास total net demand and time liability, NDTL कहते हैं इसको, मतलब, NDTL क मतलब, माल उसके पास cool पैसा है, एक bank के पास में 100 rupees का deposit आया, मतलब, लोगों ने अपने इतने पैसे जमा किये, ठीक है, अब bank क्या करता है, इस 100 rupees को borrow में, मतलब, loan में चड़ाता है, और जब वो loan में चड़ाता है, तो इस loan के उपर उसको interest मिलता है, और उसी से bank अपना 11%, 12%, अब जो beach में अंतर होता है, ये deposits के उपर है, इसी को बोलते है spread, ठीक है, ये जो interest है आपका, this is the spread, और इसी spread पर, इसी margin के उपर सारा खेल होता है, ठीक है, इसी margin पर क्या होता है, दोस्तों सारा खेल होता है, जो beach में जो आप gap देख रहे हो, समझ में ही बात, इसी पर खेल होता है, अब लेकिन कुछ नियम है, इस पर जो काम करते हैं, क्या काम करते हैं, RBI कहता है कि अगर भाई तुम 100 रुपे जमा कर ले रहे हो, depositor का, तो कल को यार, bank में कोई गडबड हो जाए, और इनको पैसा लोटाना पड़े, तो एक काम करो, तुम cash के अंदर में, ए cash में मेरे पास जमा करा दो, that is known as cash reserve ratio, तो cash reserve ratio क्या होता है, एक bank का total net demand and time liability का, वो percent जो RBI के पास में, cash में रहता है, उसको हम क्या कहते हैं, CRR, cash reserve ratio, उसको हम कहते हैं, ठीक है, तो State Bank of India ने अभी request किया, Reserve Bank of India से, कि आप जो cash reserve ratio है, उसको थोड़ा कम रखो, कि इस पर green deposits के अब cash reserve ratio क्या होता है, I already told you, ठीक है, bank क्या करता है, bank, जितना percent होता है, जिसे अभी 4.5% है, तो जो bank के पास total NDTL है, net demand and time liability, उसका 4.5, 4.5, मतलब 100, मानलो NDTL है, तो उसका 4.5 रुपए, वो सीधा RBI के पास जमा कराएगा, cash की form में, ठीक है, एक और भी होता है, उसको SLR बोलते है, statutory liquidity ratio, यह non cash form में, bank अपने पास रखता है, ठीक है ना, यह क्यों किया जाता है, कल को यह कोई, मानलो, unforeseen circumstances हो जाए, bank के साथ problem हो जाए, तो RBI जो depositor है, उनका पैसा लोटा सके, इसलिए किया जाता है, समझ मैं ही बात, अब यह cash reserve ratio का calculation कैसे होता है, यह सब वो बा चूज कभी नहीं करता RBI, आप सोचो, 100 rupees bank के पास था, अगर उसने साड़े 4% reserve करा लिया, तो अब loan में कितना पैसा जाएगा, सिर्फ और सिर्फ, loan में सिर्फ और सिर्फ जाएगा, 95.5 rupees, अगर RBI इसको बढ़ा देता है, मानलो, 5 कर देता है, 6 पर देता है, 10% कर देता है, तो 10 rupees block हो गए, अब वो सिर्फ और सिर्फ 90 rupees क्या करेगा, आगे ब्याज पर देगा, सोचो यार, bank को ब्याज तो 100 rupees पर देना है, भई, depositor ने पैसा जो जमा किया है, वो तो 100 rupees का ब्याज लेगा, लेकिन bank सिर्फ 90 rupees को यहां गुमा पाता है, तो इससे क्या होता है, दोस्तो के जो open market operation है, OMOs, उनका इस्तेमाल करता है, ठीक है, CRR guarantee that bank maintains a minimum level of funds on the hand to meet the customer demand even during the time of high demands, मलब मालो कोई crisis हो जाए, तो उसमें bank, जो है, उनकी, जो customer है, उनको पैसा दे सके, CRR act as a benchmark rate for the loan, also referred as the minimum rate for the loans, prohibiting bank from offering loans below this rate, तो यह सारी चीज़े आप एक बार देख लेना है, इसको, ठीक ह आगे बढ़ते हैं दोस्तो, भारती भासा समीती, तो भारती भासा समीती जो है, इसने अभी कहा है कि देखो यार, दुनिया के किसी भी देश में चले जाओ, चाइना के अंदर में engineering की बढ़ाई Chinese में होती है, रश्या में, रश्या में पढ़ाते हैं, जर्मनी में, जर्मन इस अच्छी बात है कि भारत में material ही नहीं है, समझ में आई बात, तो भारती भासा समीती नहीं कहा है कि भाया, multi-linguism is a crucial, भारत को अगर आपको विक्सित बनाना है, भारत को आगे बढ़ाना है, तो जरूरत है कि भारत के अंदर में आप multi-linguism develop करो, इतनी सारी भासा हैं भारत में बोली जाती है, बट उन भासाओं के अंदर content नहीं है, या तो आप लिखते हो, हिंदी में या आप लिखते हो, किसमें generally English में, ज्यादा योज जो होता है इंटरेट पे वो English में होता है, तो हमारी जो local language है, उसका इस्तमाल करो, उनमें चीज़ों को लिखो, तभी लोग समझ पाएंगे, तभी लोग जाड़ा पढ़ पाएंगे, और तभी जो है भारत आगे बढ़ेगा, शिक्षेत होगा, भारतिय भासा समीती advocate promotion of Indian languages in the education and stated that textbook will soon be available Indian languages on the digital platform, भारत की जो किताब में है, वो भारत की भासाओं में बहुत जल्दी मिलने लग जाएगे, ठीक ह अब इस पे भारतिय भासा समीती क्या है, दोस्तों ये समझ लो थोड़ा एक high powered committee है, इसका काम ही क्या है, भारतिय लेंग्विज को promote करना, ठीक है, इसको ministry of education के दुवारा 2021 के अंदर में इस high powered committee को बनाया गया था दोस्तों, इसका काम क्या है, इसका काम यही है, कि उन सारे path को उन सारे रस्तों को ढूंडना, जिसके माध्यम से अब भारतिय लेंग्विज को क्या करा सको, उनकी growth करा सको, ठीक है, हमारी policy आई थी national education policy 2020 के अंदर में, तो national education policy NEP 2020 के तहत में, अब सारा कम करा सको, इसलिए दोस्तों इस committee को बनाया गया था, This committee is tasked with advising the ministries on revitalizing existing languages, teaching and research and expanding it to the various institutions across the countries. To fulfill its responsibility, this high-powered committee may appoint sub-committees or sub-groups. It also authorized to organize seminar, workshop, conferences and webinar to emphasize the importance promoting Indian language. ये भारती भासाओं को बढ़ावा देने के लिए, जोड देने के लिए, seminar, कार्यशाला, सम्मिलन और webinar आदिया उजित कर सकती हैं. Additionally, the committee can interact and coordinate with the central and state government institutions involving in teaching, research and promotion of languages. अब इसमें ये जो high-powered committee है, ये इसके अंडर, इस institution के अंडर काम करती है, जिसका नाम है श्री लाल बहादुर, शास्त्री नाशनल संस्कृत युनिवरसेटी. ठीक है? इसके अंडर में काम करती है, दोस्तों, नई दिल्ली के अंदर है. ये secretariat support प्रोवाइड करता है, काम का जो होता है, पेपर वर्क होता है, तो उसके लिए high-powered committee को ये support करता है, दोस्तों. ठीक है? और जो इस committee के खर्चे हैं, वो भी इसी संस्तान से जाते हैं. It is also responsible for hiring short-term consultant, short-term के अंदर जो इस committee को consult करे, expert, scholar, official, वो भी काम यही देखता है. Ministry of Education will provide necessary funding, सारा जो पैसा है, वो ministry of कौन देता है, दोस्तों, इसमें education देता है, दोस्तों, इस उनिवर्सेटी के लिए भी, और जो ये उनिवर्सेटी काम कराती है, उसके लिए भी, और ये पै Sir, quality class 19 के आगे की class सवी, देखो मेरी बात सुनो, आप लोग एक बात समझा कीजिए, देखो वो एक series हमने पढ़ाई थी, आपने अगर वो class देखी हो, तो मैंने उसमें कहा भी था आपको, कि वो इसलिए कराया था, था कि वो आपको पूरा एक आपकी जो quality पढ़ने की जो उसको आप improve कर सकें, उसमें ऐसा नहीं है कि 19 के बाद 20 वी, 30 वी class होगी, बाकी के topics भी होंगे, बट अभी क्या है, हमारी जो app है, उस पे बहुत काम हो रहा है, क्योंकि prelims भी आगे है, तो उस पे हमें classes ज्यादा करनी पड़ती है, इसलिए YouTube पे हमारी classes भी कम होती है, ठेक ह तो वो एक issue है, क्योंकि जो बच्चा पैसा दे चुका है, पे कर चुका है, उसको तो अच्छे पढ़ाना पड़ेगा, आगे बढ़ते हैं दोस्तो, power grid unfazed by proposal of O&M norms changes by the CER, आप इसमें यार में तो यही है, ठीक है, Central Electricity Regulatory Commission क्या होता है, इसके बारे में बात करना है, तो और कुछ नहीं है, इसमें, नॉर्मल बात है, Central Electricity Regulatory Commission क्या होता है, इसको हमने 1998 में कानून की द्वारा बनाया था, ठीक है, उसके बाद में दोस्तो यह जो कमिशन है, एक Central Commission के रूप में काम करता है, Under Electricity Act 2003 के तहत में, जिसने 1998 वाले कानून को बदल दिया था, इस कमिशन में एक चेर परसन होता है, और चार मेंबर होते हैं दोस्तों, ठीक है, यह बात आपको ध्यान रखना है, यह इसके काम है, ठीक है, क्या काम करता है, तो इसके फंक्शन यह रहे सारे के सारे, Central Electricity Regulatory Commission जो है, it is responsible for regulating various aspects of electricity sector इंडिया, जैसे, क्या tariff होगा, companies का, है ना, कितने में बेचेंगे, कितने में क्या होगा, एक स्टेट से दूसरे स्टार्ट में, electricity का transmission कैसे होगा, कैसे tariff जो है, वो determine होगे, license किसको देना है, किसको ने देना, वो सब इसी का काम है, इसी authority का काम होता है, ठीक है, आगे बढ़ते हुए दोस्तों, next हम बात करते है, Interpol का red corner notice, यह क् हुआ क्या है, CBI जो है, उन्होंने एक absconding criminal था, उसको पकड़ के वापिस लेके आए, UAE से उसको दबोच के वापिस लाए, तो मुद्दा आया था, बस तो मुझे लगा कि Interpol और थोड़ा red corner notice, आपको पता होना ची, क्या होता है, ठीक है, तो उसके लिए हमने यहाँ पे यह बना है, देखो, जो Interpol होती है, एक अंतराष्टी संस्ता है, जैसे हर देश के अंदर में अपनी law enforcement agency होती है, इंटरनाशनल लेवल पर सारी जो संस्ताएं है, जो अलग-अलग देश की जो पुलिस है, उसमें coordinate कराने के लिए एक संस्ता बना ही, जिसका नाम Interpol, इसका office France के अंदर है, headquarter France के अंदर है, ठीक है, तो जब भी कोई अपरादी एक देश के अंदर से अपराद करके भाग जाता है, दूसरे देश के अंदर में, और वो wanted होता है, वो चाहिए ही चाहिए हमें, समझ में आरी बात, कि उसकी बहुत जरुरत है, कोई कांड करके भागा है, तो ऐसी अवस्था के अंदर में, दोस्तो, उसको देश में वापिस लाने के लिए, ये notice जारी किया जाता है, ताकि जहां पर भी हो, उस criminal को locate किया जा सके, अब मानलो, इंडिया का कोई criminal है, अपराद करके भाग रख्या है, है ना, अब वो UAE के अंदर है, तो भारत ने red corner notice जारी कर दिया, तो UAE को पता चल जाएगा कि ये आदमी और ये फलाना डिमकाना crime करके भाग गया है, जरूरी नहीं है कि ये इस बात को कहे कि UAE सरकार को भी उसको ग्रफतार करना ही है, चाहे तो करे ना, चाहे तो ना करे, that's a different thing, बट हाँ, ये जो provision है, इसके तहत में, फिर UAE की government उसमें क्या करती है, support करती है, ठेक है, कि हाँ, तुम्हारा अपरादी इदर है, और तुम, तो वो वाली बात है, चलिए इसकी बात कर लेते हैं, CBI has had got a red corner notice against the convict from the Interpol General Secretary No. 7, 2023, on a request by the Haryana Police, तो CBI said it brought back an absconding life convict, जनको जीवन भर की सजा थी, उसको वापीस वो ल यहते हैं, दोस्तों, यह एक request है, law enforcement worldwide to locate in temporary arrest for such fugitives, कोई ऐसा आदमी जो एक देश में crime करके भाग गया है, दूसरे किसी देश में जाके छुप गया है, कुछ होर, तो यह basically एक तरीका है, जिससे कहा जाता है कि भाया, इस व्यक्ती को ढूंडो, locate करो, और temporary time के लिए इसको arrest क करके अपने पास रख लो, बाद में तो जिस देश से हो भाग गया हो, उसको आपीस ले जाएंगे, it notify police force around the world about their fugitives who are wanted internationalese, यह दुनिया भर की police बलो और उन भगोडों के बारे में सुचित करता है, जो अंतराष्टिय स्तरपरवानचित है, a red notice contains identifying information about the wanted person, such as name, date of birth, nationality and physical feature like hair, eye color along with the photos and biometric, जब आप red corona notice जारी करते हो तो यह सारी चीजे चाहिए, नाम, date of birth, nationality, physical feature, कैसा दिखता है, यह सब, है ना, it also includes details about the crime they are wanted for, क्या can't करके भागे है वो, ठीक है, वो सब उनको पता होना चाहिए, issued a red corona notice at request of member country, जैसे अब इंडिया इंटरपूल का member है, तो भारत ने request किया, तो उसके बाद में उनको वो red corona notice मिल जा, ध्यान रखना है, red corona notice हो है ना, बस यह सहोग की बात है, ऐसा नहीं है कि red corona notice हो गया, अब मालों वो fugitive बंगलादेश में चुपाया, तो वो बंगलादेश की जो law enforcement agency, उसकी जिम्मेदारी है, उसको पकड़ना, arrest करना और भा काम करती है, ठेक है, जहां पे crime हुआ है, और वो red notice जारी कर देती है, ताकि सब को यह पता चल जाए, कि हाँ यह आदमी फलाने देश से crime करके भागा है, now it depends on that particular country, कि उसको उसको पकड़वाना है या नहीं पकड़वाना, red notice request can be made by international criminal court and tribunals, जो red notice है, इसका नोरोध, अंतर international arrest warrant, ध्यान रखना दोस्तों यह important बात है इसके, यह कोई international arrest warrant नहीं कि जहां पर भी दिखा इसको गरफतार कर लो, ना वई, ठेक है, बस यह request है, कि यह बंदा है कांड करके भगा है, इसको locate करो, और अगर तुमें मिल जाए तो temporarily इसको दबोच के अपने पास रख लो, हैना बाद में हम इसको ले जाएंगे, ठेक है, that's it, Interpol cannot compel a law enforcement authority in any country, अब जैसे भारत member है Interpol का और मालो पाकिस्तान भी है, अब इंडिया में कोई कांड करके भागा और पाकिस्तान में जाके चुपा है, हमने red corona notice लगवा दिया उसमें, अब Interpol का member भारत भी पाकिस्तान, बट Interpol दबाव नहीं डाल सकता है, पाकिस्तान के पर गिये तो नहीं नहीं, इसको अरेस्ट करके भारत को दो, ऐसा कुछ नहीं है, ठेक है, समझ में आगी बात दोस्तों, तो ये बेज एक सहायता है, एक request है, हर country का अपना, वो है, वो red corner notice को किस प्रकार से देखता है, कोई serious लेत operation है दोस्तों, जिसका काम है अंतराष्टी स्तर पर, पुलिस के बीच में cooperation maintain करना, ताकि दुनिया वर के अंदर में जो crime है, उनको होने से रोका जा सके है, आज पुरी दुनिया में इसके अंदर में total 155 में member states हैं, जो इसके अंदर में है, और इसका headquarter Leon, France के अंदर में है, Each member countries, they operate on Interpol National Center Bureau, NCB, मैंने बताया, जासे भारत है, तो Interpol का जो एक representation भारत देश में है, मतलब Interpol अब भारत में कहेगी, तो किस से बात करेगी, भारत में तो कई सारी law enforcement, तो इंडिया में जो NCB का काम करती है, वो CBI करती है, मतलब जो coordinate करती है na Interpol, भारत में, वो CBI से करती है CBI Interpol, जो it plays a crucial role in coordinating global police network and experts across the various crime, across to combat the criminal activity, Interpol अपराधी गतिविदियों से नेपटने के लिए, विभिन अपराध छेत्रों में, वेस्विक पुलिस नेटवर्क और विशेशग्यों के समवन्य में महत्वण भूमी का निवाती है, वो आपस में समवन्य में अच्छा काम कर सके उनके बीच में coordination हो, इसके लिए दोस्तों किसका काम होता है, ये काम में कौन help करता है, दोस्तों, Interpol, ठीक है, तो ये coordination के अंदर में आपको क्या करता है, दोस्तों, Interpol आपका help करता है, यहां तक अगर आपको बात समझ में आई, तो बताइए मुझे, करिए भाई, okay की report, औ ठोक दो, okay report कर दो guys, and please, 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 video को like, share जरूर कीजिएगा, कर दो, और नह सिर्णी, घस नह सतना है, कर दो, disकुपाइगा, यहां प्ताउते नही है, पर दो, यहां ढड दो, कि将 व्ताइबाः, सब दो, is भ्तावचая खताउज च्तावीजज़री नहीं, जहीं, नहीं ठीक है चलो लाइक भी कर दो वीडियो को यार अगला टॉपिक है एंटी डंपिंग ड्यूटी समझनी है आपको क्या होता है तो अभी भारत के इंदर में क्या हुआ है एंटी डंपिंग ड्यूटी को लेके एक प्रॉब स्टार्ट हुई है मुद्ध है कि बाहर से ना सोलर जो पैनल उनके ग्लास आ रहे हैं चाइना स्वेर वियत नाम में और वो बहुत कम प्राइज में आ रहे हैं समझी पर एंटी डंपिंग क्या होती है देखो आज पूरी दुनिया के अंदर में अलग लोग अलग लग चीज बना रहे हैं मैनेफिक्चरिंग कर रहे हैं हर आदमी को चाहिए कि मेरे देश से मैनेफिक्चरिंग जादा हो मेरे देश का जो ग्लोबल ट्रेड है वो बढ़े मैं दूसरे देशों को ज्यादा चीजे बेचू सब यही चाह रहे हैं और ऐसे में वो क्या करते हैं दोस्तों कुछ ऐसी प्रैक्टिस करते हैं ग्लोबल मार्किट में शेर अक्वायर करने के लिए एक बड़ा ही सा अक्वायर कैप्चर करने के लिए वो क्या करते हैं दोस्तों वो अपने देश में जो लागत मुले उससे भी सस्ते के अंदर में अपने प्रोड़क्ट को दूसरे देश में बेचने लगते हैं मालो एक प्रोडक्ट है मालो यह solar panel है इसको बनाने में लगे 100 रुपए है चाइना को अपने देश के अंदर में लेगिन चाइना क्या कर रहा है चाइना चाहता है कि बस मेरा तो 100 रुपए लग रहा है तो कोई भी जाहिद सी बात है बेचेगा तो 100 से तो जादा हम बेचेग कोगा बहें चाहिना उनको अपने चाहिना खुद भी घाटे में देच रहा है लेकिन बेच रहा है चाहिना क्यों बेच रहे है कि कुछ समय के बाद सारे इंडियावले मंगवाएंगे कहा से बहीं चाइना से हमें देदो हमें देदो इंडिया का जो domestic market है वह ठप हो और जब domestic production ठप हो जाएगा, इंडिया के पास में कोई दूसरा चारा बचेगा ही नहीं, चाइना के अर्सके सक खरीदने का, फिर चाइना इसमें जो 50 में बेच रहा था, 100 की बन रही चीज थी, अब इसी को कहेगा, 1000 में दूआ वाई, योग इंडिया के पास अब और कुछ ह countervailing duty कहते हैं, anti-dump, dump का मतला फेंक दिया है सही, तो ये चाइना डंप कर रहा है, 100 रुपे का बनाया है, उसमें खुद के देश में भी और वो 50 में इंडिया में फेक रहा है, डंप कर रहा है, just to disturb the Indian market, अब ये ठीक है, 50 में बेचा है, सरकार क्या करते हैं, चाइना से माल ला रहा है, 100 रुपे का है, भारत देश में इनी चीजों का मुल है, 1.500 रुपे, चाइना इसको 50 में दे रहा है, सरकार कहा रही कोई बात नी, 50 तो चाइना वाला, प्लस 100 रुपी में ने इस पर क्या लगा दी, anti-dumping duty, तो उपडर कितने का हो गया, 1.500 रुपे, इससे क्य कार की होती है, समझ में आई बात दोस्तों, तो इंडिया ने एक जांच स्टार्ट की है, मुद्दा ये है कि चाइना और वियतनाम से सस्ते solar glass panel जो है, वो भारत में dump किये जा रहे है, ठीक है, dump का मतलब यही होता है, कि जबरदस्ती सस्ते rate पे उन्हें भारत के अंदर में डाला जा रहा है, अब ऐसे में duty लगती है, उसको बराबर करने के लिए जिसको हम क्या कहते हैं दोस्तों, that is anti-dumping duty, एक tariff होता है, which is levied on the import from the foreign countries, जब आप विदेश से कोई चीज मंगवाते हो, और विदेश से वो चीज आ रही है आपके देश में, लेकिन उसका जो भाव है, वो उन्होंने बहुत जादा कम लगाया हुआ है, उनका जो market value है, उससे भी कम में वो दे रहे हैं दोस्तों, क्योंकि वो बस आपकी देश की market को disturb करना चाहते हैं, तो वो होता है dumping और उसको balance करने के लिए एक anti-dumping duty लगाई जाती है, ठीक है, समझ में आई बात दोस्तो और world trade organization कहते है, WTO के तहात में, आप ही लगा सकते हूँ, it's a legitimate, because इससे fair trade जो है वो आपका promote होता है, ऐसी एक duty होती है, इसको countervailing duty कहते हैं यहाँ, CVD, is a specific type of duty imposed by the government to counteract the negative effects of import subsidies on the domestic producer, ठीक है, तो यह क्या होता है सर, मालो import कोई चीज करता है, सरकार कहती है, तु बाई किसी देश में मालो चीज महंगी मिल रही है, ठीक है, आप हो import कर रहे हो, सरकार कहते है, ठीक है आप import करो, महंगा मिल रहा है, तो हम आपको subsidy दे देंगे, system दे देंगे, जैसे चाइना की कोई company भारत से कोई product खरीदे, और Chinese government उसको क्या करे, उस product पे subsidy दे, तो उसको फायद price for their goods in the other country, potentially harming the domestic industries, to prevent this, the importing country imposes CVD, ऐसे में जो country है, उस पे CVD लगा देती है, ठीक है, एक import tax होता है, जिससे जो subsidized product है, क्योंकि वहाँ, जब ये देश में बन रहा था, तो उनकी सरकार ने इसमें बहुत heavy subsidy दी थी, तो ये उसको neutralize कर देता है, WTO, allow its member country to impose CVD, valid है, याद रखना, CVD भी है, और जोस्तों, आपका जो anti-dumping duty है, दोनों allowed है, ठीक है, anti-dumping कब लगता है, जब एक देश, अपने देश का जो fair market price है, उससे भी कम में, आपके देश में product अपना छोड़ता है, dump करता है, तो उसको बोलता है, dumping, countervailing क्या होता है, कि मान लो, कोई देश है, वो अपने वहाँ producer को बहुत ज़्यादा subsidy दे रहा है, और उससे वो हाँ के देश के जो लोग है, या वहाँ की देश की जो manufacturing है, बहुत सस्ते बे वो product बना दे रही है, अब वो सस्ते में बना दे रही है, कि उनको तो सरकार subsidy दे रही है, तो ऐसी वस्ता में product सस्ते होते हैं, दूसरे देश के जो manufacturing को नुकसान होता है, तो उसको balance करने के लिए countervailing duty लगती है, और दोनों permittable है, थलब दोनों पे permission है, कोई issue नहीं है, तो अगर आप कर रहे हैं दोस्तो, prelims की तैयारी दोस्तो, तो हमारा target prelims batch चल रहा है, आप जुड सकते हैं, geography, optional, sociology, optional, ethics, integrating, aptitude, इस सारी classes आप मेरे साथ मिलके अभी कर सकते हो, आप हमारे साथ membership में भी जुड सकते हो, one year, two year, three year membership है हमारी, इन membership के अंदर में क्या होता है दोस्तो, आप जितनी भी हमारी classes है, जितनी भी हमारे batch है, हमारी app के उपर सारे आप access कर सकते हैं, तो सुचनाएं आपको दे दी जाएंगी, हमारी app है, Google Play Store पे जाके उस app को download कर लिजे दोस्तो, साथ साथ में यह Telegram Channel जरूर follow कीजे, अभी जो PDF है, मैं इसी Telegram Channel पे आपको दे दूना, ठीक है, on this note, we are ending this session, thank you very much, मिलते हैं आप से next